हेलो फ्रेंट्स हम लोग सीटेट पेपर टुर की तयारी कर रहे हैं जिसमें आज हम NCRT बुक का साइंस का चैप्टर 15 देखेंगे यह साइंस एंस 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 चैप्टर जो है वो लाइट है हम लोग देखते हैं फस्ट पॉइंट यहां पे मैंने पूरी चैप्टर क आज है चलिए डिसकूस करते हैं प्लेन मिर इन प्लेन मिर ना इमेज इस फोन ब्हां बिहएंड बमिघर हमारे जो प्लेन मिर वह होता है उसमें जो इमेज बनता हे वह मिरक के भी हां पीछे बनता है इटिस ए्रेक्ट अफ दाम साइज़हाई अडिस इंस अडिस्टेंस उ से मिला रेता है अब से टेंस में मिलाव मैं हमें मने को कह daughter nγकिया यह फोल आँ बनाया है यह चुछा सा हंופ यह उंड्र की और मुड़ा हुआ रहता है। एक concave mirror can form a real and inverted image एक concave mirror किस तरह का image बनाता है यह real होता है और inverted image होता है real image कहने का मतलब हम लोग इसको परदे पर उतार सकते हैं और यह inverted मतलब उल्टा होता है when the object is placed very close to the mirror the image formed is virtual, erect and magnified और concave mirror के case में क्या होता है कि अगर हम object को बहुत close रख देंगे mirror से तो जो image बनेगा वो virtual होगा वो virtual मतलब जिसको हम लोग परदा पर नहीं उतार सकते हैं erect मतलब सीधा बनेगा और magnified बढ़ा बनेगा अब concave mirror का हम लोग कुछ uses देख लेते हैं जैसे doctors use concave mirror for examining eyes, ear, nose and throat doctor जो है वो concave mirror का use करता है मतलब eye, ear, nose and throat में कभी हम लोग को problem हुआ हम लोग doctor पास गए तो वो मतलब बढ़ा बढ़ा देखने से पता चलता है कि हाँ क्या problem है ear में, throat में तो वो इस mirror को use करता है concave mirrors are also used by dentist to see an enlarged image of the teeth अगर किसी का teeth में किसी तरह का problem हो है तो वो सब देखने के लिए भी dentist जो है वो concave mirror का use करता है ताकि उसको जो teeth का image है वो बढ़ा दिखे ताकि वो क्या problem है उसको पकर सके the reflectors of torches, headlights of car and scooters are concave in shape जो reflector होता है torch का आगे जो सीसा होता है और headlight जो होता है car में और scooter में वो सब क्या होता है concave mirror से ही बना हुआ रहता है concave shape का होता है यह सब आप लोग से जैसे exam में seated में पूस सकता है कि मतलब doctors जो है वो कौन सा mirror यूज़ कर सकते है इसका जवाब होगा concave mirror next हम लोग देखेंगे अब हम लोग देखेंगे convex mirror image formed by a convex mirror is erect virtual and smaller in size than the object image convex mirror से किस तरह का image बनता है यह erect बनता है सीधा बनेगा आपका virtual बनेगा मतलब इसका आप परदा पर नहीं उतार सकते है और छोटा बनेगा मतलब object का जो size होगा उससे छोटा image बनेगा इसका कहा कहा यूज होता है हम लोग देख लेते हैं कि convex mirrors are used as side mirrors in vehicles आपके जो गारी होता है जैसे bike हो गया for wheeler हो गया तो उसमें जो side में जो mirror लगा हुआ रहता है तो वो ये convex mirror होता है ताकि पीछे का चीज लोग देख सके पीछे किया traffic है नहीं है कौन आ रहा है यह सब देखने में काम आता है तो आपको ये question पूछ सकता है कि vehicles के side mirror का का काम कौन करता है option देगा convex mirror, concave mirror या फिर plane mirror इस तरह से आपको question में देखने को मिल सकता है अब हम लोग lens की बात करेंगे तो दो तरह के lens का यहाँ पर जिकर हुआ है बुक में NCRT की किताब में Concave lens देखिए यह image बनाया मैंने एक photo बनाया है यह diverging lens होता है मतलब यह क्या करता है इस पर light परता है तो वो उसको फैला देता है आप लोग यहाँ डायरा में देख सकते है लाइट पर रहा है वो फैला देगा है those which feel thinner in the middle then at ages are concave lenses मतलब इसका जो middle portion है आप देख रहे है यहाँ पे वो thin होगा और इसका जो ages होगा जो बाहर का हिस्सा होता है वो मतलब थोगा मोटा रहता है the image formed by a concave lens is always virtual erect and smaller in size than the object जो image बनता है concave lens से वो virtual होता है मतलब इसको परदा पर नहीं उतार सकते है सीधा बनता है और जो object का size होता है उससे कम उससे छोटा बनता है यह सब जो points हम बता रहे हैं इसको आप लोग notes बनाते जाएए और आपको यह सब जो mirror का case है lens का case है दो तरह का lens है दो तरह का mirror है concave convex से सबसे किस तरह का बनता है image बगार इस अब आप लोग ठरब पर लीज़े याद कर लीज़े इसका uses कहां कहां होता है in glasses, myopia, cameras, flashlight, magnifiers, found in telescope, peep holes, security holes in doors अब हम लोग देखते हैं यह जो concave lens है इसका कहां कहां use होता है यह use होता है glasses, मतलब चस्मा बनाने में use होता है, myopia, मतलब जिसको दूर का देखने में problem होता है जिसको दूर का चीज़ साफ नहीं दिखता है, जैसे generally बच्चे होते है, students होते है जिनको दूर देखने में problem होता है तो वो इस तरह का glass लगाते है उसमें जो glass लगाते है बच्चे वो concave lens होता है ताकि वो दूर का देख सके फिर जो cameras होता है, flashlight होता है magnifier होता है और telescope वगरा में और peep holes, peep holes security holes in doors बहुत घरों में जो होता है security holes भी होता है बाहर देखने के लिए कि हाँ door पे कौन खरा है, वहाँ पे ये concave lens का use होता है ये चीजों को magnify करके दिखाता है, और ये convex lens का आप हम लोग देखेंगे, ये क्या है converging lens, convex lens जो होता है वो क्या करता है, जो भी light आता है उसको ये एक जगह पे मिला देता है आप लोग यहाँ figure में देख सकते है those lens which feel thicker in the middle वैसा lens जो की middle में thick हो then at the edges are convex lens मतलब इसका किनारे पतला होगा और बीच में जो है, वो मोटा होगा इस तरह की lens को convex lens बोलेंगे और ये converging nature का होता है ये light को है, वो एक point में जाके मिला देता है अब हम लोग देखेंगे last topic पर आ गए है इस chapter का एक convex lens can form real and inverted image जो convex lens होता है वो किस तरह का image बनाता है वो real और inverted ultra image बनाता है when the object is placed very close to the lens the image formed is virtual, erect and magnified जिब किसी भी object को convex lens के एकदम नजदीक में हम रख देंगे तो जो image है, वो virtual बनेगा erect बनेगा, और magnified बनेगा सीधा और बढ़ा बनेगा और इसका uses कहां कहां है हम लोग देख लेते हैं it is also called magnifying glass इसको हम लोग magnifying glass भी बोलते हैं इससे हम हम चीज़ों को बगा करके देख सकते हैं eye glasses, hyper metropia जिसको नजदीक का ना दिखे eye glasses में भी ये use होता है convex lens, hyper metropia में जिसको जिन लोगों को भी नजदीक का पढ़ने में देखने में problem होता है वो लोग इसको, मतलब convex उनके चस्मे में convex lens लगा रहता है जैसे कि जो लोग बहुत age हो जाता है जैसे 45-50 के बाद लोगों को नजदीक का दिखने में problem होने लगता है तो वो लोग क्या करता है ये वड़ा lens उनके चस्मे में लगाया जाता है ताकि उनको दिखे आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें अपने आपके जो friends हो जो seated की preparation करें आप उन तक पहुँचाए मारे चैनल को subscribe करें ताकि आपको latest वीडियो के notification मिल सके Thank you